जैन दोस्तों, दोस्तों आज आपके सामने मैं बहुत महत्पूंड वीडियो लेकर आया हूँ जो कि AGI F से हॉमलोन के बारे में हैं जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने लिखा है मेरी गारंटी 35,00,00 तक 15 दिन में और दोस्तों यह कुछ क्रॉस का निसान है जो कि AGI ने काफी डाकुमेंट को अभी रिडिश कर दिया है तो मैं आपको पहले बताना चाहूंगा दोस्तों मैं एक बार AGI F में पोस्टेट था हॉमलोन सेक्शन में ही तो मैंने देखा कि हमारे जवानों को हॉमलोन लेने में सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है और सिर्फ बज़ए यह है कि डाकुमेंट और अवेरनेस सिर्फ छोटी सी बज़ए है कि जानकारी नहीं कि डाकुमेंट क्या चाहिए है और कूरी अवेरनेस नहीं है कि लोन कौन सा सिर्फ लोग कहते हैं AJF हॉम लोन लेकिन हॉम लोन में दोस्तो आठ से दस तरह का लोन होता है जो कि मैं आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बिल्कुल इसपश्ट करके बताऊंगा क्या डाकुमेंट हैं कितना टाइम लगे कौन सा डाकुमेंट यूनिट से बनेगा कौन सा डाकुमेंट बाहर से वैसे सिर्फ चार डाकुमेंट हैं जो बाहर से बनेंगे उसके बारे में डिटेल में मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा और मेरी गारंटी है कि इस वीडियो को देखने के बाद 15 दिन के अंदर आप हॉम लाउन सेंक्षन कराएंगे तो दोस्तो जिस टेम पर यह मैंने यह जाई पुश्टिट था मैंने तब डिसाइड किया था लोगों को देखके जो लोग नोल नहीं ले पा रहे थे सिर्फ छोटी छोटी बजायों से कि जब मैं रिटायर हूँगा तो यूट्यूब चैनल के थुरू यह ऐसी इस तरह की बहुत सारी महत्पूर जानकारी जवानों जैसे उस्वार तक पहुंचाऊंगा जिसके माद्यम से आज मैं हाजर हूँ आपके सामने ये वीडियो लेकर मेरा नाम है प्रमोट आप देख रहे हैं साइनिक वेलफेर समाचा यूट्यूब चैनल तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं आज की वीडियो तो दोस्तों ये है AGI F की बुकले जिसको आप दो तरीके से मगा सकते हैं जो आप स्कीन पर भी देख रहे होंगे ये जितने भी लोन होम लोन होते हैं होम लोन दोस्तों आठ परकार के होते हैं ये सारे होम लोन की एक बुक है पहले अलग अलग आती थी आजगल एक आती है दोस्तो इसका पीछे rate लिखा हुआ है यह 300 रुपे की AGIF New Delhi से आती है उसका address मैं आपको दिखाऊंगा इसके पहले page पर है और दोस्तो दूसरा मैं बताना चाहूंगा कि आज की rate में जो interest rate है वो 7% है और किसको कितना loan मिलेगा वो मैं EMI चार्ट के थुरू आपको बताऊंगा कि कितने साल के लिए कितने amount पर कितनी EMI बनेगी तो दोस्तो देखते हैं अभी 8 परकार के home loan कौन कौन से हैं जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तो यह self construction है आपके खुद के plot पर अपने plot पर घर बनाना और दोस्तो यह दूसरे number पर है plot purchase and construction plot खरीद कर घर बनाना और दोस्तो आगे आप देख रहे हूंगे Awho से बना हुआ घर लेना अपने बने हुए घर को repair करना यानि जो घर आपको पहले से आपके पास है उसको आप repair करना चाहते हैं यह वो loan है और दोस्तों फिर आगे है अपने पहले घर को और बड़ा बनाना यानि घर बना हुआ है उसी को औ और alternative और बड़ा बनाना यह वो लोन है दोस्तों उसके बावद है housing board society यानि किसी society से खरीदना बना हुआ घर और दोस्तों लाश्ट में है जो ज़्यादतर लोग खरीते हैं बिल्डरों से डीलरों से उनसे घर खरीदना या plot खरीदना तो दोस्तों पहले plot खरीदने के भी मिलता है अभी उसमें यह condition है कि दोस्तों अगर आपको plot खरीदना है तो उस पर घर बनाना भी होगा अब कई लोगों के मेरे पास सवाल आते हैं comments करके लोग पूछते हैं कि plot तो जबी खरीदेंगे पहले loan मिले तो उसकी भी बात आज इसमें detail में करूंगा कि plot खरीदन है फिर उस पर घर बनाना है तो दोनों के लिए पैसा एज याइव से कैसे मिलेगा यानि कि plot कम construction तो उसका सारा procedure इसी वीडियो में बताऊंगा और अभी बात करते हैं दोस्तों आगे documents की यह तो हुए loan के प्रकार अभी किस loan में क्या document चाहिए अभी उसकी बात करता हूं द दूसरा lanter level पर और तीसरा completion पर और दोस्तों नमर दो पर यह जो नकसा है यह अभी नकसा नहीं देना होता है यह आपको photo देने है यह आपको नकसा नहीं देना है और दूसरा दोस्तों तीसरे नमर पर search report बकील से यह भी आजकल नहीं देनी है उसके बाद अगला है दोस्तो चेंज ओप लेंड यह certificate पहले जाता था आज कल यह भी एज आई ने cancel कर दिया है इसको भी आपको नहीं देना है और दोस्तो अगला है no do certificate यह भी आज कल कोई certificate की जरूत नहीं है यह भी cancel हो गया है और दोस्तो आगे है sell deed registry यह आपको देनी है और दोस्तो यह तो वो registry है जो आप पहले प्लोट और लेडी खरीच्चों के रेश्टी आपके पास है उसकी ही photocopy देनी है पहले original जाती थी आज कल वो भी नहीं अभी आपको photocopy देनी है उसके बाद दोस्तो अगला है मकान बनाने का estimate plan यह दोस्तो estimate plan देना है आपका खर्चा कितना आ रहा है मकान में जो के आपके booklet के application में 11 नमर page पर format दिया है उसी में आपको इसकी detail देनी है अगर आपको 10 लाक loan लेना है 15 लाक लेना है या 20 लाक लेना है यानि कि 20 लाक लेना है तो 22 लाक रुपे का estimate बना के देना होगा तो उसमें क्या खर्चा क्या आ रहा है उसका estimate plan बोलते हैं वो एक certificate है जो आपको देना है और दूसरा है दोस्तो लास्ट पॉइंट जमावंदी खाता यह वो होता है जो आप नकल बोलते हैं जमावंदी खाता कतूनी यह अपनी छेतरी वासा में बोला जाता है तो यह आप समझ गए होंगे हर जगे के हिसाब से इस document को अलग अलग नामों से जाना जाता है तो दोस्तो यह एक certificate देना है तो कुल मिलाके दोस्तो आपकी जो booklet के page है एज आई अपके उसमें से 9 page ऐसे हैं जो यूनिट में भरके sign कराके आपके नाम नमर भरके आपके sign कराके आपका बाबु उन्हें भर देगा आप चाहें पढ़के खुद भी भर सकते हैं और दोस्तो सिर्फ तीन डाकुमेंट रह गए हैं आप बाहर से देने के लिए जैसा कि आप देख रहे होंगे ये तीन डाकुमेंट अब आपको देने हैं जिनमें एक फोटोग्राप से हैं वो तो आप कोई खींचने आप कोई बनाने ये जिनमें आपकी एक रजिश्टी ह और सिर्फ दो डाकुमेंट हैं तो अभी आप समझ गया होंगे कि अपने प्लोट पर घर बनाने के लिए इतना इजी स्टेप हो गया है अभी एजिया ये के डाकुमेंट से आपको नहीं डरना है तो दोस्तो ये तो थी अपने प्लोट पर कंस्ट्रेक्शन करने का अभी ब बनाना है तो उसकी क्या कंडिशन है वह आपको दिखाता हूं इसमें दोस्तों कुछ कंडिशन है आपको प्लोट खरीदने के एक साल के अंदर कंस्ट्रेक्शन करना होगा पहली कंडिशन दूसरी कंडिशन आपको 40% कीमत मिल जाएगी प्लोट की जैसे आप एग्रिमेंट करोगे 40% में आपको प्लोट खरीदना होगा बचा 60% यानि कि अगर आपको 20 लाक रुपे लेना है तो आपको 40% प्लोट खरीदने के लिए दिया जाएगा 60% आपको दो किस्ट बाद में दिया जाएगा यानि कि पैसा आपको 20 लाक ही मिलेगा अगर आप 20 लाक लेना चाहत गेसे बी 40 Rosalans मिलने के बाद 60% आपको दो किस्तों में मिलेगा जब एक आप agreement सब्मिट कर दोगे और प्लंत लेवल का घर बना लोगे फैलोड का Construction शूरू कर दोगे और ए जी आई डिक्समिट कर दोगे तो दो किस्त आपको बाद में मिलेंगी यह आपको 60% पर एमाउंट मिलेगा तो दोस्तों यह प्लोट कम परचेज की यह कंडिशन है इसके अलावा जो डाकुमेंट थे वो जो कंस्ट्रेक्शन के जो मैं आपको वीडियों पहले बता चुका हूं सेम वही डाकुमेंट है सिर्फ प्लोट खरीदन और सेल्फ कंस्ट्रेक्शन अपने प्लोट पर मकान बनाने की अभी दोस्तों मैं दिखाऊंगा आपको आगे कि कितना लोन आपको मिल सकता है क्या EMI होगी क्या टाइम पीरेड होगा क्या इंट्रेस्ट होगा वो आपको एक चार्ट के थुरू मैं अभी दिखाऊंगा तो दोस्तों यह है चार्ट यह मैं चार्ट आपको किस साफ़े लों और कैसा इमाउंट मिलता है उस पर बात करते हैं जैसा कि आप स्कीन पर देख रहे हैं दोस्तों यह अपका और यह आपके टाइम पीरेड हैं वान टू थरी जितने भी साल के लिए आपको चाहिए 20 साल तक लिमिट है जैसा कि आप यहां देख रहे है 35 लाक मैक्सीमाँ वी साल के लिए आप ले सकते हैं और दोस्तों इसका जो इंटरेस्ट ये यह 7.15 लिखा है लेकिन अभी प्रिजेंट पे दोस्तों यह 7 परसेंट है तो दोस्तों जैसा कि आप सपोज करो आपको पंद्रे लाक यह चाहएं और 10 साल के लिए आपको लेना है और गौन होसा तो दोस्तों यह आपकी 910 की इती ऐसी बनेगी Đây सथ्रेजार 530 रूपय और आपको अगर यह साल के लिए लेना तो दोस्तों यह आपकी किस्त बन जाएगी 13600 रूपए और इसी को आप bevor 50 साल के लिए लेते हैं तो दोस्तों यह आपकी किस्त बनेगी 11,765 रुपे की इसी इसाब से जितने लाक रुपे ले सकते हैं जितने साल के लिए जैसी आपकी सर्विस यह जो एमाउंट मिलता है दोस्तों यह मिलता है आपकी रैंक आपकी बचिवी सर्विस के आधार पे तो जितनी service आपकी बचिये हैं, जितना आपका एमांट चाहिए, उसके इसाफ ने सीसाफ से आप अपनी service बचे के इसाफ से और ज्यादा 35 लाइन सकते हैं, इस chart के इस एप mechan कराते हैं, plea आपको अभी आपके इस बारते हैं, आपको जरूर कहना प्सक्लाइई तो आपको ज सारे डाकुमेंट इसमें खतम हो चुके हैं, तीन डाकुमेंट बचे हैं, तो इसलिए दोस्तों अभी एज आई अपनों से ना डरना है और ना इसमें कोई ऐसा इश्यू है, आप आसानी से तीन डाकुमेंट तो कोई भी बना के बेज सकता है, और सारे डाकुमेंट आप अप अपने ऑपिस में अपने बाबू से बनवा के बेज सकते हैं और दोस्तों जो बाकी बचे चार-पांस जो और टॉपिक हैं मैं उन पर दूसरी वीडियो बहुत जल्दी लेके आने वाला हूं उसको डिटेल में बताऊंगा और उसके अलावा दोस्तों किसी का कोई कोमेंट्स तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें तो दोस्तों मिलते हैं किसी अगली नई जानकारी के साथ जैहिन जै भारत